हेलो फ्रेंड्स, आप सब कैसे हो? मैं उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे होंगे और मैं भी अच्छी हूँ। और आप सभी का स्वागत है Devisha Jyoti vlog में। देखिए, मैं सुबह उठ गई थी पाँच बजे, उसके बाद अपने झाड़ू उड़ू लगा लिया है सभी जगह। उसके बाद मैं किचन में यहाँ पे आ गई हूँ, किचन सफाई करूँगी आज मैं, क्योंकि दो तीन में अभी हम मई मई में किए थे, लेकिन मई में पूरा ऐसा किचन बाहर निकाल करके नहीं किए थे। ऐसी ऊपर ऊपर से डब्बे हमने साफ़ कर दिया था, पन्नी वगैरह ऐसी कपड़े गीले से डिटॉल के डिटॉल डाल करके पोंछ लिया था। तो किचन ना पूरा जैसे मेहमान आए थे मई में हमारे घर, आपको पता होगा, तो भाभी लोग आई थी घूमने के लिए। तो फिर जाने के बाद हम बहुत ज़्यादा थक गए थे, घूमने के बाद बहुत ज़्यादा थक गए थे ना, तो इस वजह से अब मैं सोच रही हूँ कि अब बरसात आने वाला है तो मैं किचन को पूरी अच्छी तरीके से सफाई कर लेती हूँ। और देखिए किस तरीके से आप किचन सफाई कीजिएगा तो कुछ दिन तक अच्छे रहते हैं। जैसे कि आपको मान के चलिए कि एक दो महीना बहुत अच्छे से साफ़ रहते हैं डब्बे। और डब्बे को व्यवस्थित जगह पे रखिए, जहाँ से उठाइए वहीं पे रखिए, तो किचन फैलता नहीं है और काफ़ी दिन तक अच्छे रहते हैं किचन, मतलब अच्छे दिखते हैं। और चिकनाई भी मतलब होता है तो ऊपर से अपना डब्बा साफ़ कर लीजिए, जैसे हर महीने अपना डब्बा ऊपर से निकाल करके और ऊपर से गीले कपड़े से मतलब डिटॉल वगैरह डाल करके और थोड़ा उसमें नमक डाल लीजिए। और चलिए मैं बताती हूँ कि डब्बे के चिकनाई किस तरीके से हटाएंगे हम। तो सबसे पहले गर्म पानी ले लीजिए, एक बर्तन में गर्म पानी कर, कर लीजिए अच्छे से। और पन्नी का भी चिकनाई हटाना बता रही हूँ। तो सबसे पहले मैं पन्नी को धो लूँगी उसमें सरफ डाल करके, और फिर इसमें भी सरफ गर्म पानी में डाल करके डब्बे को धो लूँगी। तो इस तरीके से डब्बे की चिकनाई ख़त्म हो जाती है। तो इस तरीके से पूरा डब्बा अच्छे से साफ़ हो जाएगा, चिकनाई भी ख़त्म हो जाएगा डब्बे।
सकते हैं डब्बे। तो देखिए सबसे पहले मैं ऊपर जो बिछा हुआ था पन्नी, तो वो भी बहुत गंदा हो जाता है क्योंकि तेल मसाले जो छिट्टे उड़ते हैं। तो सबसे पहले मैं धो करके डाल दूँगी ताकि सूख जाए, तो हम फटाफट फिर जल्दी डब्बे हटा लेंगे, क्योंकि आजकल बारिश का कोई वो भरोसा नहीं है, कभी भी बारिश आ जाती है। और देखिए हमने स्कॉच ब्राइट लिया है और उसके बाद उसमें सर्फ गर्म पानी हमने कर लिया है भगोने में, गर्म पानी से सर्फ उसमें डाल दिया है और थोड़ा सा हमने नमक भी डाला है, तो अच्छे सफाई हो जाते हैं, जितना भी चिकनाई होती है सब ख़त्म हो जाता है नमक से भी। तो देखिए हमने डब्बे को सब धो लूँगी और उसके बाद फिर अच्छे से धो करके धूप में रख दूँगी दो तीन घंटे के लिए, सूख जाएगा। आज जो भरा हुआ डब्बा है उसको बहुत अच्छे तरीके से साफ़ करूँगी बंद करके, कि ताकि पानी अंदर ना जाए। आज जो छोटे मोटे सामान जो बच गए हैं, क्योंकि उसको फिर मैं फोल्डिंग पे कपड़े डाल करके उसको निकाल दूँगी। देखिए ये हल्दी का डब्बा है, हल्दी अब ख़त्म हो गया है, अब पिसवाना है।
तो सब देखिए हमारे डब्बे धुल चुके हैं और Devisha अभी किचन में अंदर लगी हुई है, वो भी थोड़ा सफाई कर रही है। उसके बाद फिर मैं भी किचन में जाऊंगी और अच्छे तरीके से फर्श वगैरह जो भी टाइल्स वगैरह है सबको गर्म पानी से और उसमें नमक डाल करके और थोड़ा सा डिश वाश डाल करके और उसको सफाई कर लूँगी। देखिए मसाले के जो डब्बे हैं इसको मैं खोल करके रख दे रही हूँ ताकि अंदर तक धूप लग जाए। इसी तरीके से मैं पूरा डब्बा को खोल करके धूप में रखूँगी ताकि धूप उसको अंदर लग जाए, मतलब जो भी सामान है वो अच्छे से सूख जाए। और उसके बाद फिर मैं खाना बना लूँगी अपना किचन में। उसके बाद फिर मैं जैसी पन्नी सूखेगा उसके बाद फिर मैं पन्नी को किचन में बिछा करके फिर मैं पूरा सेट कर दूँगी किचन। और किचन को आप कैसे साफ़ सफाई कर सकते हैं, चलिए आप दिखा दिखा रही हूँ। देखिए किचन में मैं आ गई हूँ, बाहर के डब्बे सारे धुल गए हैं। तो सबसे पहले मैंने जाली को साफ़ किया है, जो खिड़की में जाली लगे हुए हैं उसको मैंने सरफ से और गर्म पानी से साफ़ किया है। उसके बाद यहाँ पे भी देखिए मैं अपना जो डिश बार होता है उसी को ले ली हूँ और उसी से सफाई कर दे रही हूँ और बहुत अच्छे से चिकनाई ख़त्म हो जाते हैं। और देखिए मैंने पूरा किचन अपनी खाली कर लिया है और हमने यहाँ जो एडजस्ट फ़ैन लगा हुआ उसको भी मैंने साफ़ किया है, लेकिन वो मैंने वीडियो नहीं कर पाई, वीडियो रिकॉर्ड नहीं कर पाई थी क्योंकि एक दो दिन बाद हमने किया था, उसको खोल करके बाहर रख दिया था और मैंने उसको बाद में सफाई किया था, तो इसलिए मैं भूल गई थी रिकॉर्ड करना। तो देखिए हम इस तरीके से पूरा अपना किचन को क्लीन कर लिए हैं। तो ये किचन कुछ दिन तक बहुत अच्छे साफ़ सुथरे रहते हैं, जल्दी गंदा नहीं होगा। ऊपर तो चिकनाई आते हैं तो कोई बात नहीं, थोड़ा सा किसी दिन एक आध घंटा टाइम लगता है और जल्दी सफाई हो जाता है। ऊपर से पोंछ लीजिए पूरा अपना ढक्कन जो होता है डब्बे का, उसी पे ज़्यादा चिपकता है तेल मसाले, तो उसको अपना साफ़ कर लीजिए। देखिए मेरा किचन यहाँ पे पूरा सफाई हो गया है, मैंने अब पन्नी को बिछा लिया है और देखिए अब डब्बे को लगाना शुरू कर रही हूँ। Devisha बाहर से ला करके दे रही है डब्बे, मैं अपना सरा जैसे लगाती जा रही हूँ। तो देखिए ये डब्बे जो है तो इतना ही मैं लाई थी मॉल से ख़रीद के, तो इसमें डेढ़ डेढ़ किलो सामान आ जाता है और हमारा किचन बहुत छोटा है तो देखिए और सामान बहुत ज़्यादा हो जाता है, किचन में सामान बहुत ज़्यादा होता है। और देखिए यहाँ पे सारे मसाले के डब्बे, जितने भी मसाले होते हैं सभी का डब्बे यहाँ पे मैं रखती हूँ इस तरीके से, क्योंकि छोटा सा रेक है, पतला रेक बना हुआ है। और नीचे भी जैसे नमक तेल मसाले के डब्बे हैं और ऊपर में सबसे जो ऊपर है तो ऊपर मैं अचार रखती हूँ, अचार के डब्बे जो डेली यूज के लिए अचार होते हैं उसके डब्बे मैं उस रखती हूँ। और देखिए जल्दी से आप किचन किस तरीके से सफाई कर सकते हैं। तो ये जो पूरा किचन सफाई करने का जो तरीका है तो इसी तरीके से होता है कि पूरा डब्बे को पहले आप निकाल लीजिए और उसको धूप में आप मतलब रख दीजिए, थोड़ा बढ़िया से धूप लग जाए सभी सामान में और अच्छे से
क्लीन कर लीजिए, बिल्कुल गर्म पानी ले करके उसमें सरफ वगैरह जो भी आपके पास है सब डाल करके और क्लीन कर लीजिए। तो इस तरीके से पूरा किचन जल्दी सफाई हो जाता है एकदम और पूरा किचन मतलब बाहर निकल गया सारे डब्बे, तो जो स्लेब वगैरह है वो भी अच्छे से सफाई हो जाते हैं। देखिए मैंने कांच के गिलास वगैरह सभी को अच्छे से साफ़ करके और फिर मैंने दोबारा से लगा दिया है, देख सकते हैं आप सब। और अगर मेरे वीडियो अच्छे लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। देखिए ऊपर अचार के डब्बे रखे हुए हैं, आइए इसमें पूरे हींग मसाले जो भी होते हैं सारे मैंने इस पे रखती हूँ। और नीचे देखिए तेल, नमक, रिफाइंड जो भी हल्दी वगैरह होता है सब मैं रखती हूँ। यहाँ पे फिर मैं आ गई हूँ शाम को, ये भुट्टा बाज़ार से लेकर के आए थे मेरे पति देव जी, तो चलिए इसको मैं पका लेती हूँ और फिर इसमें नमक और नींबू लगा करके खाइए, बहुत मज़ा आता है खाने में। मेरे पति को इसी तरीके से बहुत पसंद है। और इधर चाय भी चढ़ा दी हूँ, मेरे पति देव जी चाय भी पियेंगे। तो देखिए ये भुट्टा पक जाने के बाद इस पे मैंने पहले नींबू लगाना है, नींबू रगड़ना है इस पर और उसके बाद फिर काला नमक।